तो वह सब गाइज आज की इस फीडियो में हम देखेंगे की जो कल हमने रिजिस्टरेशन फॉर्म मनाया था उसको कैसे हम बैकेंड से करेंगे तो इसमें आज हमने क्या किया है इस रेपर पूर्ड को आप्शन दिया है कि आपको डालना चाहिए आप डाल सकते हैं नहीं डाल यह यह जो जो लिए और यह जो कोड है वह जो जो रजिस्टर होगा उसके दिए रेंडम कोड जनेरेट करेगा means उसका जो referral जो आगे forward कर सकता है और referral code वाले column में वो वाला code लिखे कर जो user ने डाला है कि मैं इसके through register हुआ हूँ so शुरुआत करते हैं इस चीज की चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं तो गाइस सबसे पहले हम डाटाबेस बना लेंगे ठीक है और डाटाबेस का नाम हम का मतलब एक डाटाबेस का लिया था आज हम बनाएंगे इसमें टेबल तो हमने टेबल का नाम देती है user और हमने सबसे पहले का नाम इडी दूसरा नेम थीसरा email चौथा पास्वर्ड और थोड़े से कॉलम्स एड कर दिये तो मैंने फाइथ कॉलम्स और एड कर दिये देन अगें वी आप टोड कोड का मतलब होगा रेफ्रेल और स्टेटस के लिए दिया देन टेट एंड टाइम बेसिकलि आप यहां पर देट ताइम कुछ भी दे सकते हैं वयरड कर्क मतलब वयरिवल और करेक्टर टोम में नेम लेंगे 30 इमेल की 32 पासवड की 32 कोड ही हम दे देंगे बिसिकली कोड की हम 5 दे देते हैं और स्टेटर दे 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 निए हम विच इस और जो हमरा आइडी है हम उसको यह उट्व इंक्रिमेंट पर कर देंगे और उट्व जब भी कोई नहीं टेबल आई जब भी कोई नहीं रो एड़ होगी तो वह आटोमेटिकल उसको एक नंबर असाइन हो जाएगा ऐसे तो हमने कल एक काम कर लिया था कि जो हमारी बैकेंड डॉट पी एच पी है उस पर हमने फ्रेंट से डाटा बैकेंड पर बिच्वा किया था जबाएंगे सालेक साथ करौ फिर फोजर वेयर इमिली फिक वर जो हमारा वरियर ओं जहां पर इमिल का डाटा आएगा विच इस डॉर इमिल शोच का नाम डॉलर इमिल इमेल राइट यह नहा वेरीबल बनाएंगे डॉरण रिज टॉर्डॉर्ट एकने यह नहा वेरीबल और डॉलर कनेक्शन दो परामेटर पास करने पड़ते हैं डॉलर कनेक्शन और डॉलर स्क्राइब अगर वो इमेल हमें मिले तो डॉलर प्रेजेंट इक्वल तो यसक्योल अगर वो इक रो फाइंड होती है ऐसी इफ डॉलर प्रेजेंट इस ग्रेटर दें जीरो तो वो अंदर आ जाए और यह को कर दे इमेल अलरेडी एग्जिस्ट इमेल अलरेडी रिजिस्ट्र इसीगी एल्स और अगर ऐसा ना हो तो वो एक क्वेरी रन कराए क्या इंटू जीजर और अंदर के डाल दे सबसे एंपर आशेल अमारे नेम कमा ईमेल कमा पास्वड कमा और और लिए सब्सक्राइब गए इनमें इसको कर दिया वाग तो आपको पहले वाले ब्रेकेट में कॉलम के नाम देने पड़ते हैं दूसरे वाले में उन वेरियेबल के नाम जिसमें आपको वो डाटा प्रिजेंट है और यह सब सिंगल कोडस के अंबर आता है like this so perhla now password code like this here ch sorry risking I say then again ap under rain or $ result equal to my sqli underscore query this and last when reading if $ if $Result equal to equal to true agar true to under aye followed the т e code registered करें ऑके फिर्टी सिंपल तो पहले हम चीज को ट्राइ करते हैं और यह में अपने बाद पर इसको रिफ्रेश करने के बाद मैंने अपने पर नाम डाल अपना पासफर डाला और वे एक रेफ्रेल कोड डालती है और यह मैंने करा दिया रजिस्टर सब्सक्राइब करने पर मुझे एक एरर आता है विच इस कॉलम काउंट डजन मैच वैल्यू एट रोवन और एरर सॉल करने के लिए थेकिन लाइन नमबर ट्वंटी वन है वह क्या है हमने ने इम पास्वर्ट स्टेटस हमने पांग चीजे ली और यहां पर हमने ओन्टिव उसमें डाली है और हम यहां क्या करें गे जाल्ट स्टेटस के लिए आधा पासवर्ट के लिए पासवर्ट के लिए कोड के लिए कोड and then one for status और अब में अपने कोड को रिफ्रेश करूंगा तो रजिस्टर सक्सेस्फ़ली और अगर मैं इसको फिर से रिफ्रेश करता हूं सेम चीज को तो यह कहा देता है इमेल अर्डी एक्सेस्ट ठीक है तो यह ची करेंगे क्योंकि वह हमारा जो पॉं है वह है अप्शनल ठीक है अब हम क्या करेंगे की जब भी कोई बंदा रजिस्टर करेगा तो हमने इसमें कोड लिख रखा है यह है इसका कोड हम इसमें क्या करेंगे एक कॉलम और एड करना चाहेंगे ठीक है विच इस बाइड बाइ मैं रेफरल का कोड डालेंगे और जब वो खुद रिरजिस्टर करेंगा उसे यूनिक कोड हम प्रोवाइड करनेगे ठीक है अब तो यू गाइज हम एक चीज करेंगे वह होगी कि हम एक रेंडम कोड जनेट करेंगे ठीक है सो हम चलते हैं से प्रेड जीपिटा के पास बडिसिकली जिस से यू चे ठीक छेड जीपिटा से एक एक रेंडम पॉर जनरेट करवाएड फा नियुमेरिकल होट डिकल दो हम इससे एक ऐल्फा जनरेट कर वार लेंगे करने के बाद एक हम नई PHP बनाएंगे जो होगी हमारी test.php इसमें हम ऐसे कुछ भी PHP का टेस्ट करने है ठीक है करने के बाद हम एक चीज और चेकेंगे कि जब इमेल ऑल्रेडी रेजिस्टर्ड है तब तो उसको यह function generate करानी कोई जरूत ही नहीं है तो कि वो अल्रेडी प्रेजेंट होगा उसमें है और जब इमेल रजिस्टर्ड नहीं है तब उसरे रेजिस्टर्ड करानी की जरूरत है तो हम क्या करेंगे हम इसको यहां पर इस्तिमाल करेंगे like this so function हमने use किया इसके else by ठीक है और जो हमारे e को random code कर रहा था वो हम random code इस बार code की जगे पर place करेंगे which is random like this okay now हम इसमें एक और चीज करेंगे which will be जो हमने लिया है वहां referral code so इसके जो हमने यहां पर column के नाम दे रखें यहां पर की निटालेंगे referral code और हम एक चीज और करेंगे कि हम check कराएंगे यह referral code किसी का है या नहीं है तो हम क्या check कराएंगे if यह नल भी हो सकता है यह यह नल भी हो सकता है code मैं यहां पर check नहीं कराऊगा इसको में आज़ाटा लेका इफ dollar underscore post if dollar underscore post वेगर dollar underscore post code वहां से आता है ठीक है code आता है तो अंदर आए अंदर आने के बार वह एक variable store हो जाए ठीक है अगर वहां से कोई code आए तो वह एक variable में store हो जाए ठीक है automatically generate होकर इसमें लग जाएगा और अगर कोई भी referral वाला code present नहीं है अगर कोई भी referral वाला code present नहीं है तो वह उसकी जगा प्रकर प्रक्राइब अपर इसको मैं आपको एक बार चलाके लिखाता हूं तो प्रक्राइब दो भी नें पर आपर और में नेकर रिट्रेश होड़ा रिट्रश करने के बाद मिने फिर से अपनी सेम एमेल एडि सेम पास्ट पाषब रजिस्टर क्या और कोई लेक रेंडम को डाल लिए और मैंने किया रजिस्टर So email और रेडी एक्स तो आमने तो इमेल में 84 की जगा कर दूगा 99.com और 84 की जगा कर दूगा यहां पर 99 और 99 करने वाद मैंने यहां पर क्लिक कर दिया register बार so register को क्लिक करने वाद यह कहरा undefined variable random tool so let's see ऐसा क्यों कह रहा है so जैसे कि मैं यहां पर था random code यहां generate हो रहा है no issues और मैं इस dollar code की जगा यह यहां से code return कर रहा है कि एक से डॉलर आरे वाचे चलते हैं तो यह थोड़ा अच्छे सब्सक्राइब कर दिया है और ठीक है बिल्कुल परफेक्ट है यह चीज और अब आइधिक यह चीज स्रीक्राइब कर लिए कि इमेल और रेडी रिजिस्टर तो बैग गया बैग जान के बाद 99 के रिजिस्टर नहीं होने चाहिए थी वह बिसक्रे रिजिस्टर इसले हो गई मतलब मेरे कहने का यह है कि जब हमने उसको डाला था तो एरर के साथ साथ भी रिजिस्टर उसने कर लिया था और अगर मैं फिर से इसको रिजिस्टर डाल तो इस शोज में रेंड और यह पिर रेंडम कोड का सब्सक्राइब कर लेगा कि यह थिंक कर रहा है कि तो रेंडम कोड इस और अस्टाइब कर आप भी समझिए कि जो दिक्कत है रेंडम कोड का सी केपिटल है जो कि हम करना था जो कि हम करना भूड गया कोई दिक्कत नहीं है और इस बार इप्रेश करेंगे इस बार आप देख सकते हैं एक रेंडम कोड वो आपको दे देगा तो अगली वीडियो में कुछ नया करेंगे जिसमें की हम रेफ्रेल कोड को चेक कराएंगे और जो भी पॉइंट्स होंगे जिस भी यूजर के रेफ्रेल से वो रेजिस्टर करेंगा वो और जिसने रेज जिस्टर के आप दो दोनों को 10 10 points मिले नीं सो मिलते हैं आपको नहीं वीडियो में